Hello guys, welcome to startup. Railway के Assistant Loco Pilot and technician के पार्ट टू का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है। अभी भी कुछ स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम बाकी है क्योंकि बहुत सारे सेंटर में कुछ प्रॉब्लम की वजह से एग्ज़ाम नहीं हो पाया, तो उन सारे स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम कुछ ही दिनों के अंदर हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं RRB ALP CBT 2 के एक्सपेक्टेड कटअप के बारे में। सिर्फ इतना ही नहीं, हम उन सारे चीज़ों के बारे में बात करेंगे जिनके ऊपर कटअप डिपेंड करता है। तो इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखते रहिए और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो कृपया इस चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी के बारे में। रेलवे के Assistant Loco Pilot and technician के एग्ज़ाम में Assistant Loco Pilot के लिए टोटल जो वैकेंसी है वो है 27,795 और बाकी सारे टेक्नीशियन के पोस्ट के लिए जो टोटल वैकेंसी है वो है 36,576 और 10+2 विथ फिजिक्स एंड मैथ्स यानी पीसीएम वालों के लिए टोटल वैकेंसी है 5,439। ये थोड़ा कम है क्योंकि पीसीएम वाले सिर्फ तीन पोस्ट के लिए एलिजिबल है, टेक्नीशियन के सिग्नल, टेक्नीशियन के प्रोडक्शन यूनिट एंड टेक्नीशियन के टेलीकम्युनिकेशन। इन तीन पोस्ट के लिए ही सिर्फ पीसीएम वाले एलिजिबल है। और ये जो वैकेंसी है 5439 ये टेक्नीशियन के अंदर ही इंक्लूडेड है। मैंने अलग से हाईलाइट किया है ताकि आपको पता चले कि पीसीएम वालों के लिए टोटल कितना वैकेंसी है। तो अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो RRB के ALP एंड टेक्नीशियन पोस्ट के लिए टोटल वैकेंसी है 64,371 जो बहुत ज़्यादा है। और सिर्फ इतना ही नहीं, जब RRB के ALP का रिक्रूटमेंट होगा तब ये वैकेंसी में थोड़ा सा इंक्रीमेंट होने का चांसेस भी है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वालिफाइड candidates के बारे में, यानी उन सारे candidates जो सीबीटी वन में पास हुआ है और CBT 2 देने के लिए एलिजिबल हुआ है। अभी देखिए, रेलवे ने ALP और टेक्नीशियन के नोटिस पे ये बोला था कि जितने भी वैकेंसी है उनका 15x स्टूडेंट्स क्वालिफाई करेगा CBT 1 में। यानी अगर देखा जाए तो एक्सपेक्टेड था कि साढ़े नौ लाख के आसपास स्टूडेंट्स CBT 1 में क्वालिफाई करेंगे, लेकिन हुआ कुछ और। रेलवे ने ALP और टेक्नीशियन का CBT 1 का जब पहले रिजल्ट निकला तो ऑलमोस्ट 6 लाख स्टूडेंट्स पास किए थे, जो बहुत ही कम था। और बाद में जब रेलवे ने ALP और टेक्नीशियन का फाइनल रिजल्ट निकाला तो टोटल पास किया ऑलमोस्ट 13 लाख के आसपास, यानी जो एक्सपेक्टेड था उससे भी कहीं ज़्यादा।
अभी बात करते हैं कि कितने स्टूडेंट्स CBT 2 में क्वालिफाई करेंगे। सबसे पहले देखिए, जो सारे स्टूडेंट्स ने प्रेफरेंस में टेक्नीशियन को पहले दिया है उन सारे स्टूडेंट्स को एप्टीट्यूड टेस्ट यानी साइको टेस्ट देना नहीं होगा। उन लोगों का सिलेक्शन डायरेक्टली हो जाएगा CBT 2 के Part – A के ऊपर डिपेंड करके, और पार्ट बी में सिर्फ उनको क्वालिफाई करना है। यानी अगर देखा जाए कि 36,000 जो वैकेंसी है वो डायरेक्टली फिलअप हो जाएगा CBT 2 के ज़रिए, यानी CBT 2 में ही उन लोगों का फाइनल मेरिट लिस्ट निकल जाएगा। अभी देखिए, जो सारे स्टूडेंट्स ने प्रेफरेंस में ALP चुना है उन सारे स्टूडेंट्स को एप्टीट्यूड टेस्ट यानी साइको टेस्ट देना होगा। तो ALP के लिए टोटल वैकेंसी है 27,000 के आसपास, और रेलवे ने बोला है कि टोटल एट एक्स स्टूडेंट्स को यानी वैकेंसी के 8 गुना स्टूडेंट्स को वो सिलेक्ट करेगा एप्टीट्यूड टेस्ट यानी साइको टेस्ट के लिए, जो करीबन होगा 2.2 लाख के आसपास। तो अगर देखा जाए जो 13 लाख स्टूडेंट्स है उनमें से 2.2 लाख स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होगा एप्टीट्यूड टेस्ट यानी साइको टेस्ट के लिए, और 36,000 जो टेक्नीशियन के लिए वैकेंसी है उनका डायरेक्ट मेरिट लिस्ट निकलेगा। लेकिन ये जो नंबर है ये एक्सपेक्टेड है रेलवे के नोटिस के हिसाब से, एक्चुअली में कुछ अलग भी हो सकता है जैसे CBT 1 में हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं एग्ज़ाम के बारे में। RRB के ALP के CBT 2 का जो एग्ज़ाम है वो 3 दिन में ख़त्म हुआ है, twenty first, twenty second and twenty third January, और हर दिन में 3 शिफ्ट था, शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 एंड शिफ्ट 3। तो ज़्यादातर शिफ्ट में जो क्वेश्चन का लेवल था वो था easy to moderate. Easy to moderate के जितने भी शिफ्ट थे उन सारे शिफ्ट में ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने 60 से 80 नंबर का क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं, यानी लगभग सभी स्टूडेंट्स ने 60 अबव क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। और अगर हम बात करें कि 21 जनवरी का जो सेकंड शिफ्ट था और 23 जनवरी का जो सेकंड शिफ्ट था, इन दोनों शिफ्ट में क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट हुआ है। इन दो शिफ्ट में ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने किया है 50 से 60, इसके ऊपर नहीं उठ पाए हैं क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट था और एप्लीकेशन बेस्ड था। लेकिन आप लोग टेंशन मत लीजिए क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के अंदर आप लोगों का नंबर बढ़ेगा। फाइनली बात करते हैं एक्सपेक्टेड कटऑफ के बारे में, जिसके लिए आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं Assistant Loco Pilot के लिए। तो Assistant Loco Pilot के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो जनरल के लिए है 55 से 65, ओबीसी के लिए 51 से 61, एससी के लिए 46 से 56 और एसटी के लिए 42 से 52।
अगर बात करें टेक्नीशियन की, तो टेक्नीशियन में कट ऑफ थोड़ा सा हाई जाएगा ALP के हिसाब से, क्योंकि टेक्नीशियन में यही फाइनल राउंड है और इसके ऊपर ही मेरिट लिस्ट बनेगा। तो टेक्नीशियन के लिए जो कट ऑफ है जनरल के लिए वो है 65 से 75 और ओबीसी के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो है 62 से 72, एससी के लिए 58 से 68 और एसटी के लिए 55 से 65। लास्ट में बात करते हैं 10+2 यानी पीसीएम वालों के लिए। उनके लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो थोड़ा सा हाई जाएगा क्योंकि उनका वैकेंसी लिमिटेड है। तो पीसीएम वालों के लिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो जनरल के लिए है 72 से 82, ओबीसी के लिए है 68 से 78, एससी के लिए 63 से 73 और एसटी के लिए 59 से 69। और ये जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है ये कट ऑफ है नॉर्मलाइजेशन के बाद। फॉर एग्जांपल सपोज आपको कोर मार्क्स मिला है 55, जो नॉर्मलाइजेशन के बाद हुआ है 63, तो ये जो कट ऑफ है ये 63 के ऊपर आधारित है, यानी नॉर्मलाइजेशन के बाद आपको जो मार्क्स मिलेगा उसके ऊपर डिपेंड करके ये कट ऑफ है। और सिर्फ इतना ही नहीं, जो सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि उनका पेपर अच्छा नहीं गया है और उसका सिलेक्शन CBT 2 में नहीं होगा, तो मैं उन सारे स्टूडेंट्स से कहना चाहूँगा कि आप हौसला मत हारिए, क्योंकि रेलवे का जितने भी वैकेंसी है उसके बाद भी रेलवे कुछ स्टूडेंट्स को वेटिंग लिस्ट में रखता है। फॉर एग्जांपल ALP का जो वैकेंसी है वो है 27,000, तो ये 27,000 फिल हो जाने के बाद भी रेलवे कम से कम 500 से 1000 स्टूडेंट्स को वेटिंग लिस्ट में रहेगा, जिनको बाद में नौकरी मिलने वाला है। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये 100% कॉन्फर्म के साथ, क्योंकि 14 में जिन लोगों का सिलेक्शन हुआ था उसके बाद जो बच्चे वेटिंग लिस्ट में था उनका सिलेक्शन अभी हुआ है 2018 में। और रेलवे के 2019 और 20 में टोटल जो एक्सपेक्टेड वैकेंसी है वो है 2 लाख से भी ज़्यादा, यानी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको नौकरी मिलने वाला है 2020 के अंदर। इसलिए आप हौसला मत हारिए और प्रिपरेशन करते रहिए। So that's it, thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो कृपया कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you.